हेलो फ्रेंड, मैं हूँ Swadhin and welcome to our channel sdglobal biotech. So दोस्तों, आज का जो टॉपिक होगा ये है बैक्टीरियोफाज या Phage Virus, ठीक है। ये जो बैक्टीरियोफाज होता है या जो Phage Virus होता है, इसका aquaculture में इसका यूज़ क्या है, ठीक है, रियल टाइम यूज़ क्या है, इन फ्यूचर में इसका क्या स्कोप है, ठीक है, आ, पास्ट में इसका क्या था, ठीक है, हिस्टोरिकल डेटा क्या है, सारे चीज़ हम थोड़े थोड़े डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये टॉपिक चालू करने से पहले दोस्तों, तो ये जो आप देख रहे हो एक्वा नैनो, ये मेरा खुद का डेवलप किया हुआ प्रोबायोटिक है। अगर किसी को चाहिए होता है तो आप मुझसे कांटेक्ट करो, ठीक है दोस्तों। तो अगर आप देखते हो ना, जो बैक्टीरियोफाजेस होता है, ठीक है, ये Phage Virus होते हैं, ठीक है। और अभी का जो आप आ, देख पा रहे हो मेरे स्क्रीन पे, shrimp bacteriophages nears commercial launches, ठीक है, ये बहुत रिसेंट न्यूज़ है, ठीक है, सितंबर का ही न्यूज़ है। तो इसमें क्या है कि आईसीएआर एंड सीबा, ठीक है, इन दोनों ने मिलके एक पर्टिकुलर बैक्टीरियोफाज डेवलप किया है, ठीक है, और उसको डेवलप करने के लिए, इसको प्रोडक्ट प्रोडक्शन के लिए उसने सैलेम माइक्रोब्स बोल के एक कंपनी है, ठीक है, बायोटेक कंपनी, उसको प्रोडक्शन के लिए दिया गया है, ठीक है। ये एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक वायरस है जो vibrio species, vibrio pathogen, specially shrimp में जो विब्रियोसिस या विब्रियो पैथोजन रिलेटेड जो भी डिजीज होता है, उसको उस पर्टिकुलर बैक्टीरिया को किल करने के लिए ये वायरस बनाया गया है, ठीक है। ये जो बैक्टीरियोफाजेस होता है, ठीक है, इसका एक यूनिक फीचर होता है, ठीक है, ये एकदम टारगेटेड बैक्टीरिया को ही मारता है। सपोज आपके तालाब में विब्रियो बैक्टीरिया है, ठीक है, और आपने इसको कंफर्म कर चुके हो कोई भी पैथोलॉजिकल लैब से, जो भी aquaculture रिलेटेड लैब है या कोई जेनेटिक लैब से, ठीक है, या आप, आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि उसमें वही बैक्टीरिया है, ठीक है। तो अगर आप ये पर्टिकुलर वायरस को उस तालाब में छोड़ते हो या आप बीएफटी टैंक पे छोड़ते हो, ये वायरस जाके, ये जो बैक्टीरियोफाजेस वायरस है जाके वो वही पर्टिकुलर बैक्टीरिया को किल करेगा, ठीक है। और आपके तालाब में अगर नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया, आपके हेटेरोट्रॉफिक बैक्टीरिया, उस बैक्टीरिया को और टच भी नहीं करेगा। ये एकदम स्पेसिफिक टारगेट, अगर आप बोलते हो जा जाके ए को मार तो ए को ही मारेगा, जाके बी को मार तो बी को ही मारेगा, ठीक है, उसी हिसाब से उसको तैयार किया जाता है, ठीक है, ठीक है। तो ये इसके यूनिक फीचर्स है। अगर आप देखते हो कि अभी इतने सारे एंटीबायोटिक्स मार्केट में आ चुका है, फर्स्ट जनरेशन, सेकेंड जनरेशन से लेकर अभी फिफ्थ जनरेशन तक एंटीबायोटिक्स मार्केट पे है। और अभी बहुत सारे एंटीबायोटिक्स रेसिस्टेंस भी आपको देखने को दिख रहा है कि आप antibiotic दे रहे हो, आपके antibiotic काम नहीं कर रहा है, क्योंकि एंटीमाइक्रोबियल रेसिस्टेंस, ड्रग रेसिस्टेंस इतने जनरेट हो चुका है antibiotic के अगेंस्ट पे कि कुछ कुछ antibiotic अभी काम नहीं कर रहा है। लेकिन अगर आपके डिजीज़ कंफर्म्ड है और अगर आप बैक्टीरियोफाजेस आप उसमें यूज़ करते हो तो आपके तालाब या बीएफटी टैंक 99.99% ठीक हो जाएगा। मैं 100% किस क्यों नहीं बोल रहा हूँ कि ये जो लाइफ साइंस होता है, स्पेशली जो पैथोलॉजिकल साइंस, इसमें 100% बोल के कोई डेटा नहीं होता। जो भी हम लोग स्टैटिस्टिक या प्रोबायोटिक सॉरी प्रोबेबिलिटी यूज़ करते हैं, that that was that is always would be 99.99%, ठीक है। ये जो आपके जो तालाब होता है 99.99% एलिमिनेट हो जाएंगे, बैक्टीरिया मुक्त हो जाएंगे, ठीक है। तो ये, ये इसका मेन फंडा, ठीक है। तो अभी मतलब क्या हुआ, अगर सपोज आपके बैक्टीरिया आपको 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 पता चल गया कि भाई आपके टैंक में बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या आपके तालाब में बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, बट आपको पता नहीं है कि कौन सा बैक्टीरिया है, तो इस कंडीशन में बैक्टीरियोफाजेस काम करेगा क्या? पकड़ के चलो कि मोस्टली नहीं करेगा। अगर आपको लकली लकीली मिल गया, आपने जो तुक्का मार के जो डिजीज समझ के छोड़ के दिया था, अगर वही डिजीज को काम, वही डिजीज को अगर पेयर करता है वो वायरस तो काम कर जाएगा। अगर आप कंफर्म होके अगर आपको पता है कि भाई आपका टैंक पे वही डिजीज है, वही बैक्टीरिया है, और उसके अगेंस्ट में काउंटर पार्ट में आपको phage virus, same virus develop किया रेडी वायरस है, तो आपका 99.99% आपका काम हो जाएगा, एकदम रामबाण के जैसा काम करेगा, तो उसमें कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस टाइप के जो बैक्टीरिया फाजेस होता है इसके, इसको लाइटिक बैक्टीरियोफाजेस बोलते हैं, ठीक है। और ये बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है एंटी एंटी बैक्टीरिया का, ठीक है, सॉरी एंटी antibiotic का, क्योंकि बहुत टाइम पहले स्पेशली यूरोप एंड अमेरिका में रिवोल्यूशन हुआ था कि जो हम अपनी मछली पे antibiotic यूज़ नहीं कर सकते। उस टाइम साइंटिस्ट लोगों ने बैक्टीरियोफाजेस डेवलप किए थे और इसको बहुत यूज़ केस है। अभी इंडिया में भी antibiotic को रिप्लेस करने के लिए बहुत दबाव आ रहा है, तो साइंटिस्ट बैक्टीरियोफाजेस पे काम कर रहे हैं। जितना स्पेसिफिक बैक्टीरियो बैक्टीरियोफाजेस डिजीज के अगेंस्ट पे क्रिएट होगा, आपको antibiotic देने का ज़रूरत नहीं होगा, ये ये वायरस ही आपके पूरे बैक्टीरिया को मार डालेगा, ठीक है। तो आपको आप समझ ही पा रहे हो, तो इसका जो यूज़ केस है, उसका जो बेनिफिट है लॉन्ग टर्म में काफ़ी ज़्यादा है। ये जो रिसर्च, ये जो आर्टिकल आए थे आप उसको थोड़ा देख भी सकते हो, क्योंकि ये इसमें क्लियरली बताया जा रहा है कि ये जो antibiotic को इन फ्यूचर रिप्लेस कर भी सकता है, और अभी बहुत सारे जगह पे करना चालू भी किया है। लेकिन ये जो बैक्टीरियोफाजेस तैयार करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, पूरा कंट्रोल कंडीशन में लैब में ही ये बनाया जाता है, ठीक है। ये बच्चों वाली खेल नहीं है, ठीक है दोस्तों।
तो आपको जो मैंने पहले ही बताया था कि इसका यूज़ केस बहुत ज़्यादा है, bacteriophages for aquaculture disease control, आप देख सकते हो बहुत सारे आपको डेटा मिल जाएंगे। इसमें कुछ कुछ bacteriophages के नाम हैं, ठीक है, कुछ। और ये जो बैक्टीरिया जो इनके जो क्रोमोसोम होता है ये इधर डीएनए वायरस होता है या तो ये bacteriophages आरएनए वायरस होता है, ठीक है। Mainly T three T four में ही ज़्यादा काम होता है, ठीक है। तो और ये नहीं कि देखो आपके इतने सारे बैक्टीरिया, इतने सारे वायरस है bacteriophages virus, तो एक एक bacteriophages virus एक एक बैक्टीरिया को ही मारेगा, ठीक है। ये ये वायरस एक पर्टिकुलर बैक्टीरिया को मारेगा, ये वायरस दूसरा बैक्टीरिया को मारेगा, ये वायरस तीसरा बैक्टीरिया को मारेगा। ऐसे नहीं कि कोई हर हर वायरस हर बैक्टीरिया को मारेगा। तो इसके लिए एक पेयरिंग होता है, ठीक है। तो इसी हिसाब से ही ये bacteriophages डेवलप किया जाता है। ये सॉर्ट ऑफ एक gene therapy भी आप उसको बोल सकते हो, ठीक है। मैं रफली बता रहा हूँ कि ये जो जो स्पेशली इंडिया में भी और साउथ में अगर आप देखते हो जो मेन श्रिम्प में श्रिम्प का जो प्रॉब्लम होता है ये ये विब्रियो पैथोजन से ही होता है। और थोड़ा दिन के बाद ये आपका कुछ bacterial white spot disease related भी कुछ प्रॉब्लम होता है, बट अभी के लिए हम लोग विब्रियो पैथोजन पर कंसंट्रेट करेंगे। सपोज ये जो आपका bacteriophages है ये आपको विब्रियो पैथोजन के लिए बनाया गया है, ठीक है, ठीक है दोस्तों। तो इसका इस टाइप का आपका टेल होता है और इधर एक बीच में इधर एक स्पाइक जैसा रहता है, ठीक है। जब भी ये हम लोग टैंक पे या तालाब पे छोड़ते हैं तो क्या करते हैं, ये जो स्पाइक होता है ना, ये ये जो ये ये बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरियल क्रोमोसोम है, इसके बॉडी सरफेस पे आके ये जो वायरस है चिपक जाता है। उसके बाद इधर एक स्पाइक जैसा होता है, प्रेशर करता है, स्पाइक से इनके जो न्यूक्लियर जो मटेरियल होता है ये अंदर आ जाता है। जब ये न्यूक्लियर मटेरियल अंदर आ जाता है, इधर डीएनए है या तो आरएनए है, ये रेप्लिकेशन करना चालू करते हैं, बढ़ना चालू करता है। बढ़ते बढ़ते क्या करता है, बैक्टीरिया के अंदर का जो क्रोमोसोम होता है उसको वो तोड़ देता है। तोड़ देने के बाद इसको एकदम वो हल्का कर देता है, ठीक है। उसके बाद क्या करता है, ये अपना अंदर और भी ज़्यादा तादाद में बढ़ते रहता है, बढ़ते रहता है। और ये इनके पास एक लाइटिक एंजाइम होता है, ये इसके बाद बढ़ते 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 इसको पूरा डिस्ट्रॉय करके ये बाहर निकल जाता है, ठीक है। इसके बाद पूरा ही बैक्टीरिया पूरा मर जाता है आपके तालाब या टैंक से। और इसके बाद ये जब ये इसके होस्ट से नहीं मिलता, ये भी धीरे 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 गायब हो जाता है। तो आपके जो टैंक या आपके जो तालाब है ये हंड्रेड परसेंट बैक्टीरिया मुक्त हो जाता है, पैथोजन मुक्त हो जाता है, क्योंकि आप उस पर टारगेटेड वायरस bacteriophage आप उसमें छोड़ चुके हो, ठीक है। आप ऐसे छोड़ दिए हो, आपने बोल दिया है कि भाई आप जाओ, जाके आपका बैक्टीरिया को हंट करो, तो ठीक, ये सब है हंटिंग वायरस होता है, ठीक है।
तो ये बहुत रामबाण जैसा काम करता है। बट एक चीज़ ध्यान रखना कि स्पेसिफिक टारगेटेड bacteriophages ही चाहिए स्पेसिफिक बैक्टीरिया के लिए, ठीक है। मिसमैच होगा तो ये काम नहीं करेगा। और दूसरी बात है, अगर आपको मार्केट में कोई भी bacteriophages कोई भी पैकेट बना के दे रहा है तो गलती से भी नहीं लेना, आपका पूरा कल्चर खराब हो जाएगा। अगर ये जितने भी प्रोडक्ट होते हैं हाईली सेंसिटिव प्रोडक्ट होता है, एक्यूरेट प्रोडक्ट होता है, ये सी ए ए या कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी से ही अप्रूव है, सर्टिफाइड है, तो ही आपको यूज़ करना है, नहीं तो आप जनरल antibiotic यूज़ करो, ठीक है दोस्तों। तो आशा करता हूँ आपको सारी इन्फॉर्मेशन पसंद आए हैं, ठीक है दोस्तों। So God bless, thank you so much for watching my video.